तो ये एक दिल्चस बात है कि इसमें भी हमें कोई ने कोई तेल डालना वरता तेल से चलती है बिना तेल के नाव भी नहीं चलती है ये मचली का आदा पाड से अच्छा अंग्रेज ने जब मचली का वो टुपड़े की है तो तीखा कहा दी ये तेल दी कैसे है अच्छाल में तैरती हुई नोकाएं तो आपने बहुत देखी हुगी आज हम आपको दिखाने कोशिश करते हैं कि ये नोकाओं का निर्मान कैसे होता है एक दिल्चस्प बात ये भी है जैसे हर वहन किसी gёз्लिण सी एधन से चलता है तो यह नोकाएं हैं ये भी किसी एधन से चलती है हम बताएंगे आपको कि इनके लिए किस एधन की जुरुत पड़ती है एक दिल्चस्प बात है तो यह रेनादिवी मंदिर के पार्क आपास वाला पार्क है एहां यह नौकाओं का नर्मान चल रहा है तो यह पूस्ते हैं कि किस तरह से नौकाओं का नर्मान चल रहा है आप यह नाव बना रहे हैं तो इसके कुछ खास बात है कैसे बनाते हैं क्या बनाते है थोड़ाजा इसके बारे में कि बताईए है पाट खतम हो गया अच्छा इसको अमने निव चेंज कर दिया जाते हैं जो पाट इसका सड जाता है जो चेंज कर दिया जाता है ठीक है पानी का कहाम है सर पैसंजर को गुमाना होता है इसलिए इसमें कोई भी पूर्चा इसा डिफेक्ट नी होना जीए तो कि पानी के अंतर की आदमें की जिंदे की का सवाल है जेते लोग इसमें बीचे हुए अच्छा यह ये जो लकडी आप यूज कर रहे हैं इस चीज की लकडी यूज कर रहे हैं यह जिए प्रूज गडी है जो मत्तूत लगडी हूज मुदू हूज यवा अपने लगा रख़ा है इसमें जो वह जो भी चीज आप यूज करते हो मेरी खाल से वह लुहाँ यूज करते हो नशिया दिखाएंगे जंग निखाएंगे किस तरह की कील होती है यह जो नाव होती है इसके बहुत है इसके बिना तेल के कोई गाड़ी नहीं चलती तो यह भी नहीं चलती है तून की लकडी होती है, इसमें ओयल होता है, जो कि लकडी इसको पी लेती है, जो है कि लकडी इसको मदबूर रखती है, उसके बाद में इसका ख्लियर वर्निस हो जाता है, वर्निस भी बहुत पीती है, वर्निस भी एक तरगा तेली है, वो तेली लिशा साल होता है, वो इसम कितना लीटर के लगता है चार लीटर जाड़ो में चार लीटर तो इसको ठोक रहे इसका रिपिट जन्झ कपना है यह तामी के लगा हूं ना आप बता हुद है कितना लीटर बाव निस एक कर दूण तो यह दिल्चस बात है कि इसमें भी हमें कोई ने कोई तेल डालना वड़ता है तेल से चलती है बिना तेल के नाव भी नहीं चलती है है एक तरस हीival सकते है भिल्कुल इसमें गहां और पजिन का श्रच खैना अर्स टेल और जाता बक्ड़ी श्रच गर्सी का तेल यह पर सिसका जगुज़ प॥ाétais अटिक अर्फी देल श्रच गा घुज़ आघ Цय श्रौका पी इसको अच्छा अगा पार से क्लेश गयगे को अर तो अल्सी का तेल कितना पीती है तो यह चार लिटर एक बार पिया जाएगा और उसके बाद रिपेर करते समय रिपेर करते समय जैसे हमने यह पुरानी बढ़ती यह नहीं है अच्छा तो चार बार पी पूरी बनते समय और वर्निस पीएगी तीन लिटर और चार लिटर सर्दियों में तीन लेटर और गरिवी में चार लेटर जैसा है वर्निस कौन्चा है बॉके पीजा पूरी जी अच्छा तीक अच्छा ये वर्निस यह बिएगी इसके लाओ जो पतवार यह सब चीजे यह लकड़ी है किस चीज की बनती है पतवार्ब चीड की है पाइन की अच्छा इसके लावला लुहे के कुंड़े तो होते है इसमें रूलर जो है इसके लावा और क्या-क्या खास बाते हैं जो रहती है नाव बनाने के अंदर में कोई ऐसा कोई आप मतलब क्या चीज को ख्याल लगने के लिए तो कितने लोग अभी नैनिताल में हैं जो यह नाव को बनाने का काम करते हैं अब हमें तो 36 साल काम करते हैं क्या नाम है आपका 36 सालों से काम कर रहे हैं अच्छा और कितने लोग हैं इसमें रोजगार है करी 10-20 लोग है या 40-50 लोग है अच्छा मलोब करी 10-20 लोग है 15-20 लोग है अप जिसके हम गुरू हैं तो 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 नहीं रहे अप्रगुनाजी नहीं रहे अच्छा अना गुपाल मिस्ट्री रहा तो नहीं तेस बुजुरूग होग है उन से शीकें उही बना रहे हैं इंचलों का नाम तो आपने लेलिया ह विल्कुल विल्कुल कितना एकिना नाव जो है वो बनती है तो कितना आपको लेवर जाती है कितनी लकडी क्रचा होता है या फिर मतलब नाव किते बन जाती है अगर आप रहनी फीट में पर रहनी फीट में हो जाता है। यह वैसे इन जनरल हमको नहीं बनानी है। मतलब हम पूछ रहे कितने बन जाती है। इसमें तुए आपका एक लाग पच्छीस वीजार रपे खर्टा आजाता है। अगर काम करता है। तिने पर बन जाता है। लेकिन टाइम भी लगता है। एक मेहना लग जाता है। एक मेहने में एक नाव बना पाते है। यह रिपेर कर पाते है। एक नाव बन जाती पूरी है। एक नाव नई बना पाते है। और यह जो नाव हैं यह कितने समझ में खराब होई जाती है करीब करीब क्या है। इसका तरीका क्या है। इसका रिजन यह है। अगर कियर करने पर तो यह 20-25 साल चलेगी। कियर करोगे। किनारे नी लगाओगे अरहाम से userि Two. किमारे नी लगाओगे। सर यह पर आपता शाती है। और रिष gradual फ리का पर उठीक पूड़ाद ही। तो वह जोतां खर खशने करना वहार है। वह जो रहें की बाद साहितों क्यूंड़ाब नीड़ाद है। हाँ हाँ बदल दो चलती रहेगी एक बार सवालाक रुपे करीब खर्चा करो और उसके बाद क्या जामुन का क्या होता है चामुन की नाव बिहार में चलती है अच्छा इस नाव को भी ऐसा कुछ है कि जैसे हम कहते हैं कई बार की जो मचली जलकी रानी है अगर पानी से निकालो तो मर जाएगी तो ऐसी नाव के लिए अगर पानी से निकालो तो अच्छा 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 अच्छ बगडिगो और 50 लाग हे रहेगे र हादध। ऐसको पानी से के निकालों पार को अरश ही आदमी चाही शेमेर नहीं चल रही है। अंट के लिटा पानी से निकालों पानी से बैदूह से यह ना इसुछ ना है 20 seconds नाहीं चाही है। इसको भी पानी चाहिए पानी में रहना है इसको नखडी को नाओ को यह चीज है पानी तो जरूरी है यह पानी में चलने लाइक आइटम बनाई है तो पानी तो रहे गई बिलकुल बिलकुल एक तरह से मचली है ठीक है अधी मचली है ठीक है अधी मचली है ठीक है अधी मचली आप लोग कहते हैं अगर आप काम करते हो तो इसको गंदगी एक चीज ये भी कही जाती है ना कि यहाँ जो जो बॉर्निस इसका है अब यहाँ खर्णिमोर्य करता है पानी में पने को आपको जाती है। ऐसके यहाँ परॉका इसको लिए हुआ है अच्छा मैं ऐसा कहते हैं मतलब क्या बधेते हैं कि वर्णिस जो है वह ज्फील पानी मिलता है उसको दूस्यत करता है ऐसा नहीं है ठीक जब तक यह नाव में वहनिस करते हैं, जब तक यह नाव को अपर ही रखने बनीगे, ठीक है, जब वो सूख जाता है, जब आपको एक हाथ लगाओ के एक इंचे नी कित के लागे, नहीं नहीं, बिल्कुल सूखने के बाद जब पी लेगे, कितना समझ लगता है इसको सूखन ठीक है, आपका धन्यवाद आपने बहुत बहुत जाल का लिए, धन्यवाद आपका है, ठीक है, नोस्काइब वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद, कृपिया वीडियो को लाइक वर शेयर तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, और बेल आइकन को भी दबाएं, ताकि हमारे वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें, धन्यवाद